Hey guys, welcome back to my YouTube channel. I am Aryan Raj Singh, intern at AIIMS New Delhi. और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मेरी नीट 2022 के लिए जो NEET MOST WANTED BIOLOGY की बुक है वो अमेज़न पे लॉन्च हो चुकी है, राइट। मैंने पहले ये बुक 2020 में लॉन्च की थी, तब ये बेस्ट सेलर चली गई थी, राइट, विद इन अ मंथ। और इस बार भी 2022 में पिछले दो दिन से जब ये लॉन्च हुई है तब से ये बेस्ट सेलर की लिस्ट में ऊपर ही जाती जा रही है। इस बुक के सेलिएंट फीचर्स क्या है, इस बुक को आप कैसे एक्सेस कर सकते हो, इस बुक का सैम्पल पीडीएफ एंड इसके जो फीचर्स क्या कुछ सैम्पल मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, राइट। सो जिनको इस बुक के बारे में ऑलरेडी मालूम है, यानी कि वो स्टूडेंट्स जो मेरे Telegram channel AiimsonianARS पे ऑलरेडी कनेक्टेड है, उनको मालूम है कि ये बुक लाइव हो चुकी है, लॉन्च हो चुकी है अमेजॉन पे एज वेल एज फ्लिपकार्ट पे अवेलेबल है, राइट। सो उनके लिए मैं बस ये कहूँगा कि सैम्पल पीडीएफ जो है इस बुक का डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप जाइए सैम्पल पीडीएफ को देखिए, उसमें सारे फीचर्स आपको बुक के दिख जाएंगे। BIOLOGICAL CLASSIFICATION chapter का हम लोग ने सैम्पल पीडीएफ आपको प्रोवाइड कर दिया, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। फिर link to the book, Amazon link to the book, ठीक है, अमेजॉन की वेबसाइट पे, अ, जो बुक मेंशन्ड है उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में आपके लिए प्रोवाइड कर दिया। खैर, जिनको इस बुक के बारे में नहीं मालूम है वो वीडियो एंड तक देख लीजिएगा, सारे फीचर्स इस बुक के मैं डिस्कस करूंगा, प्लस आपको बताऊंगा कैसे ये बुक आपको यूज करनी है, कितना टाइम आपको अलॉट करना और किन किन स्टूडेंट्स के लिए ये बुक, ठीक है। सो की फीचर्स की बात करें बुक की, तो मोर देन 1600 आपको टॉपिक वाइज एनसीईआरटी फिलअप्स मिलेंगे। एनसीईआरटी फिलअप्स होते क्या है, ठीक है, 1600 टॉपिक वाइज एनसीईआरटी फिलअप्स, ठीक, वो क्या होता है मैं बताऊंगा अभी। मैक्सिमाइज योर मार्क्स सेक्शन होता है, जो कि फ्रीक्वेंटली आस्क्ड फैक्ट्स जो होते हैं ना, जो बार बार पूछे जाते हैं नीट में, उनको हम लोग ने मार्क्स मैक्सिमाइज योर मार्क्स के सेक्शन में प्रोवाइड किया है। आप एक बार पीडीएफ खोल के देखिए, जो सैंपल पीडीएफ है BIOLOGICAL CLASSIFICATION का, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वो पीडीएफ खोल के देखिए, आपको समझ में आ जाएगा मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। Flow chart, tables, quick revision के लिए, क्योंकि ये रैपिड रिवीजन, ठीक है, कॉन्साइजली आपको बायोलॉजी को रिवाइज करना है, ठीक है, फिजिक्स और केमिस्ट्री को भी अप्रोप्रिएट टाइम देते हुए, इसीलिए ये हार्ड कॉपी बुक लॉन्च की गई है, right. So flow charts and table best you know method होता है, बेस्ट तरीका होता है फ्लो चार्ट और टेबल के थ्रू चीजें रिवाइज करना, इसलिए इसमें इनकॉर्पोरेट किया गया। डायग्राम्स एक्सप्लेन कर दिए गए और नीट रेप्लिका क्वेश्चंस इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट, जहां पे स्ट्रिक्टली एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे और वो हाई यील्ड क्वेश्चन है जो कि उस टॉपिक के सबसे इंपॉर्टेंट एरियाज को टच कर रहे हैं और उनका चांसेस जो है नीट में रेप्लिकेट होने का मैक्सिमम है, राइट। सो, आप एक बार BIOLOGICAL CLASSIFICATION का पीडीएफ डाउनलोड करके देख लो, अभी वीडियो पॉज करो, एक बार डाउनलोड करो और देख लो, उसमें तुम्हें नीट रेप्लिका वाला भी सेक्शन दिखेगा और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी दिख जाएंगे। तो ये कुछ फीचर्स है। अब बात करते हैं, ठीक है, अभी और डिटेल में फीचर्स मैं आपको बता दूंगा, पर जिन स्टूडेंट को समझ में आ गया वो फटाफट बुक जाके यू नो, ऑर्डर कर सकते हैं, अ, अमेजॉन से, राइट। हाँ, अब ये बुक किन स्टूडेंट्स के लिए है, पहले बता दूं आपको मैं, ठीक है। ये उन स्टूडेंट्स के लिए जिनकी कोर प्रॉब्लम, जिनकी मेन प्रॉब्लम जो है ना, वो इनमें से कोई एक चीज़ है कि वो टाइम में पीछे चल रहे हैं। हो सकता है कि स्टूडेंट्स अभी अभी प्रिपरेशन करना शुरू किए हैं, फुल स्विंग में आए हैं, वो एनसीईआरटी अच्छे से नहीं पढ़े होंगे BIOLOGY की, अगर अगर पढ़े भी हैं तो रिवाइज नहीं किए हैं तो, आ, उनका कमांड जो है एनसीईआरटी पे वीक है, थरली रिवाइज नहीं किया एनसीईआरटी को, तो वो कहीं ना कहीं टाइम में पीछे चल रहा है। तो कैसे वो स्टेप अप कर सकते हैं अपने प्रिपरेशन को, उसमें ये बुक आपको हेल्प करेगा, ठीक है। कई स्टूडेंट्स को नहीं मालूम होता है कि क्या नीट के लिए एनसीईआरटी BIOLOGY में क्या-क्या इंपॉर्टेंट है, वो ये बुक आपको कन्वे कर देगा एनसीईआरटी फिलिप्स के फॉर्मेट में, नीट रेप्लिका के फॉर्मेट में, ठीक। प्लस कई स्टूडेंट्स को पसंद होता है कि हार्ड कॉपी में उनको बुक पढ़नी है, ठीक है। तो ये बुक ऐसे आपकी कुछ दिखेगी, ऑरेंज प्रिंट में है, राइट। लास्ट टाइम, अ, भी ये ऑरेंज प्रिंट में थी एंड बेस्ट सेलर गई थी, इस बार भी हम लोग ने इसलिए ऑरेंज प्रिंट इसका रखा है, ओके। सो आपको देखने को मिल जाएगा इसमें, इसके बुक के फ्रंट पेज पे आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे लिखा है किन किन स्टूडेंट्स के लिए ये बुक बनाई गई है, ठीक है, और किन स्टूडेंट्स को दिमाग में रखते हुए इस बुक को मैंने अपने you know publishing team जो है एल्टिस वॉर्टेक्स की, उनके साथ ये बुक बनाई है, ठीक है। फिर कंफ्यूजन है कि प्रैक्टिस मटेरियल बहुत ढेर सारा है, किसको फॉलो करें। तो अगर आपको मेरे पे भरोसा है तो इस बुक पे भरोसा रखिए, आपको ये आराम से, अगर आप डेडिकेटेड टाइम देते हो इस बुक को one to two hour per day for forty five days या फिर two to three hours per day for thirty days, आप ये बुक से एक्सपेक्ट कर सकते हो three twenty marks out of three sixty। पर हाँ, आपको टाइम देना पड़ेगा इसको। इस बुक को ये मत सोचना ये मैजिक पिल है, आप ले लिए तो मार्क्स मिल जाएंगे। कई लोग क्या करते हैं, कई स्टूडेंट्स करते हैं बुक खरीद लेंगे और साइड में रख देंगे। नहीं, आपको इसको यूज़ करना पड़ेगा अगर आप ऑर्डर कर रहे हो अमेजोन से तो, ठीक है। फिर लेंदी कोर्स है, कैसे रिवाइज करें नीट के लिए, इसमें रिविजन रेटिंग हम लोग ने आपको प्रोवाइड किया। रिविजन रेटिंग क्या है मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। ऐसा कुछ आपको दिखेगा बुक में, मैं दिखा दूँ तो बुक में इस साइड मेरा इंट्रो है, ठीक है, बुक के लेफ्ट साइड पे मेरे बारे में, ऑथर के बारे में, और यहाँ पे रिवीजन रेटिंग। रिवीजन रेटिंग कैसी दिखती है आपको मैंने फोटो खींच के दिखा दिया कि हाँ चैप्टर्स मेंशन कर दिए, कितने एमसीक्यूज आएंगे, उनकी रिवीजन रेटिंग दे दी, और नीचे मैंने बताया ऑथर क्या रिकमेंड करता है, आप रीड कर सकते हो, ठीक है, बुक ऑर्डर करके, राइट, ठीक। फिर आपको इससे आइडिया लग जाएगा आप रिविजन कैसे प्लान करो अपना, क्योंकि अगर कोई बंदा प्लान नहीं कर रहा है तो वो प्लान टू फेल कर रहा है, याद रखना। If you are not planning, ठीक, enough, if you are not planning well then you are planning to fail, as simple as that, right. फिर लास्ट मोमेंट प्रेशर, ये बुक आपको हैंडल करने में हेल्प करेगा। कैसे करेगा आप पूछोगे तो भाई जब तुम रैपिडली कोई चीज़ रिवाइज कर पाओगे ना, तुम्हारे पास टाइम बचेगा फिजिक्स और केमिस्ट्री को भी देने के लिए, राइट। क्योंकि देखो यार, मैंने जब नीट में ए I R nine secure किया था तो मेरा BIOLOGY पे फोकस तो था, मेरे को टॉप टेन रैंक चाहिए थी, आप सभी लोग जानते हो, ठीक है, मेरे को स्टार्टिंग से टॉप टेन रैंक चाहिए थी और वैसे ही मेरा माइंडसेट था, तो मैंने अच्छे से पढ़ाई की। अब एंड में जब टाइम कम पड़ रहा है तो आप क्या कर सकते हो, रैपिडली चीज़ों को रिवाइज करते हो, राइट। पर उसमें ही आपको फिजिक्स और केमिस्ट्री का भी ध्यान देना होता है, सिर्फ BIOLOGY रिवाइज नहीं करनी, फिजिक्स और केमिस्ट्री भी करना है, ठीक। तो अगर आपके पास कोई चीज़ कंसाइजली अवेलेबल है, मान लो आपने खुद के नोट्स बना रखे हैं, फिर तो नहीं है बुक की आपको ज़रूरत, पर आपके पास नहीं है कोई कंसाइज नोट्स, ठीक, तो ये बुक वहाँ पे आपको रेस्क्यू करती है, आपको हेल्प करती है। It could be a life saver for those aspirants जिनको BIOLOGY रैपिडली रिवाइज करनी है पर अभी तक एनसीईआरटी पे कमांड नहीं है उनका, राइट। और अगर आप रैपिडली रिवाइज कर लेते हो BIOLOGY, 360 मार्क्स आप सिक्योर, मतलब कहीं ना कहीं 360 मार्क्स वाला पोर्शन आप सिक्योर कर रहे हो, उसमें आपके 320 तक आ जाएंगे इस बुक से, मैं बोल रहा हूँ, ठीक। और आप रिमेनिंग टाइम दे सकते हो फिजिक्स एंड केमिस्ट्री को, राइट। अभी किस प्रिंसिपल पे बेस्ड है ये बुक, कुछ चीज़ें तो मैंने पहले डिस्कस कर दी कि एनसीईआरटी फिलअप आपका एक्टिव रिकॉल में हेल्प करता है। कैसा दिखता है एनसीईआरटी फिलअप? वो ऐसा दिखता है, सॉरी, ठीक है, कि मैंने पूछ दिया on the basis of shape how many groups are formed of bacteria and what are their names, ठीक है। अब ये जो फिलअप है ना, वो आपको फोर्स करेगा याद करने में कि BIOLOGY की एनसीईआरटी में कौन सी लाइन थी जहां पे, अ, you know, जिस, जिस लाइन से क्वेश्चन फ्रेम किया गया, ये क्या क्या शेप्स हैं, ठीक है। तो इससे आप एक्टिवली जब चीज़ें रिकॉल कर रहे होते हो तो आपके माइंड में वो, आपके मेमोरी में बेटर इंटीग्रेट होता है। वही अगर आप रीड कर लोगे तो आपको लगेगा सब आता ही है, पर यहाँ पे आप टेस्ट हो रहे हो कि हाँ मेरे को याद है कि नहीं, ठीक। और यही ये सैंपल, अ, जो पीडीएफ है उसमें आपको ऐसे बहुत ढेर सारे फिलअप्स दिखेंगे, मोर देन 1600 फिलअप्स जैसे कि मैंने बताया फीचर में इस बुक में ऐड किए गए हैं, ठीक है। तो ये एनसीईआरटी फिलअप होता है, क्योंकि ये नया कॉन्सेप्ट है, बहुत आप देख लो मार्केट में जितनी भी बुक्स होंगी उसमें ऐसा मेंशन नहीं होता है। पर ये क्योंकि मैं खुद, अ, एक रैंक होल्डर रहा हूँ तो I know कि कैसे you know students को के माइंड को बेंड कर सकते हैं, चीज़ों को याद करने पे मजबूर कर सकते हैं, वो होता है एक्टिव रिकॉल, जो कि मैंने पहले भी कई वीडियोस में एडवोकेट कर रखा है। फिर नीट रेप्लिका के बारे में बता दिया, strictly NCERT based, revision rating के बारे में मैंने आपको बता दिया, सो that आप अपने BIOLOGY रिवीजन को प्लान कर सको। हाँ, ये बुक किस प्रिंसिपल पे बेस्ड है, वो है 80-20 का प्रिंसिपल, परेटो प्रिंसिपल है, बहुत ही पॉपुलर प्रिंसिपल है। आप एमबीबीएस में भी आओगे ना कॉलेज में, आप ये प्रिंसिपल फॉलो होता हुआ देखोगे कि एंड में हम पढ़ते सब हैं पर रिवाइज कुछ ही चीज़ें करके जाते हैं और वो चीज़ें हमें मैक्सिमम मार्क्स यील्ड कर रही होती है, ठीक है। इसका मतलब ये होता है कि 20% सिलेबस से आपका 80% क्वेश्चन आता है। हमारे पास ना एक, अ, चीट लिस्ट होती है, ठीक है, क्वेश्चंस की, सभी कॉलेज में वो फॉलो होता है, हर कॉ-, कॉलेज के लिए एक पर्टिकुलर चीट लिस्ट होती है, ठीक। तो उसमें मेंशन होता है कि फार्मा इतनी मोटी है, इतनी मोटी बुक केडीटी मैं पूरा पढ़ा हूँ, ठीक है। तो उसमें से, आ, हर चैप्टर में कुछ गिने चुने क्वेश्चंस होते हैं जिनकी प्रोबेबिलिटी सबसे ज़्यादा होती है पूछने की। वैसे ही नीट में भी ये चीज़ फॉलो होती है, राइट। सो 20% सिलेबस से, अ, 80% क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, मतलब हाई यील्ड रिविजन को दिमाग में रखते हुए ये बुक डिजाइन की गई है ताकि आप अपने physics as well as chemistry को टाइम दे पाओ, राइट गाइस। सो यार जिनको भी लगता है कि वो हार्ड कॉपी से अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, ठीक है, और उनको एक ऐसी बुक चाहिए जो उनके रैपिड रिवीजन में BIOLOGY में हेल्प करे, कंसाइजली और क्रिस्पली BIOLOGY को कवर कर दे, so this is the book for you guys. All the best, keep hustling. मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा यार आपको ये बुक कैसी लगी। अमेजॉन पे मेरे को रिव्यू जरूर दीजिएगा और डेफिनेटली आप देखेंगे आने वाले 5 से 10 दिन में ये बुक बेस्ट सेलर की कैटेगरी में पहुंच जाएगी अमेज़न पे। So all the best guys, keep hustling, अपना बेस्ट दो।